जय हिंद। दोस्तों, मैं हूँ उद्दंड प्रवीण। आज जानेंगे क्यों ऑस्ट्रेलिया Tasmanian tiger को, जो कि 1930s में एक्सटेंट हो चुकी है, उसे वापस जीन टेक्नोलॉजी के थ्रू ज़िंदा करना चाहता है और उसके क्या-क्या इम्पैक्ट्स होने वाले हैं। Reasons for de extinction. Animal जो है फूड चेन में टॉप प्लेस में रहता था और दूसरा उसका रोल जो है इकोसिस्टम को बैलेंस करने में और बाकी पॉपुलेशंस को, छोटे-छोटे स्पीशीज़ को रेगुलेट करने में इनका बहुत बड़ा रोल था इस स्पीशीज़ का, जिसके वजह से वीक एनिमल्स जो है उसको एलिमिनेट करता था और अच्छी फिटनेस स्पीशीज़ को डाइवर्सिफाई करता था। इसके एक्सटेंड होने के बाद फूड चेन में जो है डाउनग्रेडिंग बहुत ज़्यादा हो गया है। फोर्थ, और ये इकोसिस्टम में बहुत ज़्यादा डिग्रेडेशन देखने को मिला, जिसकी वजह से ग्रोथ जो है और जो स्पीसीज जो इसकी वजह से रेगुलेट होती थी वो रेगुलेट ना होने की वजह से वो पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी। सिक्स, इसी इम्बैलेंस की वजह से बायोलॉजिकल केमिकल साइकिल्स में डिस्टर्बेंस, Wild फायर्स और इन्वेजिव स्पीसीज जो है पॉपुलेशन बड़ी मात्रा में बढ़ गई हैं। उस अब De extinction टेक्नोलॉजी क्या है? जो एनिमल्स एक्सटेंट हो जाते हैं Wild स्पीशीज़ में, उसे वापस जीन टेक्नोलॉजी के थ्रू वापस रीजनरेट किया जाए तो उसे De extinction टेक्नोलॉजी कहते हैं। और उसी में से क्लोनिंग सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, जीन एडिटिंग क्रिस्पर है, सेलेक्टिव ब्रीडिंग है जो कि बहुत ज़्यादा कैटल्स में यूज़ किया जाता है, सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफ़र है। सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफ़र ये टेक्नोलॉजी है क्या? एक डोनर एग सेल होता है, एक डोनर सोमैटिक सेल होता है। डोनर एग सेल का न्यूक्लियस निकाल के रखते हैं और जिससे हमें दोबारा रीजनरेट करना है उसका न्यूक्लियस निकाल के इस एग सेल के न्यूक्लियस को निकालने के बाद उसका न्यूक्लियस इस एग सेल के अंदर डाल दिया जाता है, जिसके बाद कुछ ग्रोथ फैक्टर्स के अंदर रखने के बाद वो एक नेचुरल एम्ब्रियो की तरह सेलुलर ग्रोथ प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और उसी एम्ब्रियोनिक सेल ग्रोथ को एक सरोगेट मदर के अंदर रख दिया जाता है, जिसके बाद एक नॉर्मल फीटस ग्रोथ होता है और उसे उसी एनिमल को रीजनरेट कर दिया जाता है। और कुछ इसी तरह का प्रोसीजर अपना के Tasmanian tiger को रीजनरेट किया जाएगा।
अब उसको रीजनरेट करने के बाद क्या क्या चैलेंजेस होते हैं इकोसिस्टम में, क्योंकि बहुत साल पहले वो एक्सटेंट हो चुका था, ठीक है। अब उसको हम रीजनरेट करना चाहते हैं। अब जब एक्सटेंट हो चुका है, अब जब इस वक्त में जब उसको रीजनरेट करके वापस Wild इकोसिस्टम में री एंटर करेंगे तो जो चेंजेस आ चुके हैं उसके साथ ये रीजनरेटेड एनिमल किस तरह से बिहेव करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्या इन्वेजिव स्पीसीज की तरह बिहेव करेगा या 1930s में जैसा था ये उस तरह से ये बिहेव करने लगेगा।